Hello beautiful people, welcome to Lucknow Locals. अगर आप एक कढ़ाई लेने की सोच रहे हैं, एक फ्राई पैन कम कढ़ाई लेने की सोच रहे हैं या एक मल्टीपर्पज़ पैन लेने की सोच रहे हैं, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है जिसमें मैं आपको दो तरीके के इंडिया के टॉप ब्रांड्स का एक कंपैरेटिव रिव्यू दूंगा, साथ ही साथ इन दोनों ब्रांड्स के बारे में डिटेल में रिव्यू भी करूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं Wok pan की। Wok pan होता क्या है? देखिए, Wok pan इस टाइप की कढ़ाइयाँ होती हैं जिसमें एक मिल जाता है आपको लॉन्ग हैंडल और एक मिलता है आपको साइड में एक स्मॉल हैंडल, जो कि आपके कैरी करने के लिए भी आसान होता है और साथ ही साथ आपकी यूटिलिटी के लिए भी बहुत ज़्यादा बेहतर चीज़ है। तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं Maxima ब्रांड की, जो कि ट्राईप्लाई स्टील में आपको बहुत ही बेहतरीन wok देता है, जो कि 3.6 लीटर कैपेसिटी में आती है। और जहां पे हम Futura के कुकवेयर की बात करते हैं, जो कि बहुत पहले से इसकी wok कढ़ाई आती है, जो कि 3 लीटर कैपेसिटी में होती है। अब दोनों में डिफरेंस क्या है वो मैं बता देता हूँ। देखिए, दो तरीके के लोग होते हैं। कुछ लोग होते हैं कि ये कुकिंग क्रेजी टाइप के होते हैं, जैसे कि आ, उनको कुकिंग करना बहुत पसंद होता है, काफ़ी पैशनेट होते हैं और काफ़ी टाइम देते हैं अपनी कुकिंग में, तो उनके लिए ये आप चूज़ कर सकते हैं। तो आप अपने लिए एक ट्राईप्लाई स्टील की wok यूज़ कर सकते हैं, जो कि एक बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी में आती है, साथ ही साथ Maxima कंपनी में ट्राईप्लाई स्टील में आती है। और यहाँ पे आपको मिल जाती है मैट फिनिशिंग और सुपर्ब क्वालिटी के साथ। इंडिया या इंडिया के बाहर भी अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, आउटसाइड इंडिया जैसे यूएसए, लंदन और कहीं पे, तो वहाँ पे भी ये wok आपकी कंपैटिबल रहेगी आपके हॉट प्लेट के हिसाब से। इवन कनाडा के लोग भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं कुकिंग में, तो वो भी ये वाला Wok pan इस टाइप का ले सकते हैं। ये आपको डबल हैंडल में मिलता है। यहाँ पे एक मिलती है स्टे कूल हैंडल जो कि लॉन्ग शाफ्ट होती है, और यहाँ पे मिलती है आपको स्टे कूल हैंडल जो कि एक स्मॉल होती है कढ़ाई की तरह। और यहाँ पे आपको मिल जाती हैं तीन layers with induction compatible base. 3.6 litre capacity की है। एक अच्छी खासी wok के हिसाब से डीप और वाइड भी दी हुई है, मतलब ये है कि डायामीटर भी बहुत बेहतरीन दिया है, अंदर इसके डीपनेस भी अच्छी दी हुई है। और बाकी ये है आपकी वर्ल्ड क्लास क्वालिटी में ट्राईप्लाई स्टील। अंदर की जो स्टील होती है वो 100% हाई क्वालिटी की स्टील होती है, जो कि फूड ग्रेड क्वालिटी की होती है। तो आपका जितना भी कुकिंग होगी वो आपकी एक हाइजीनिक सरफेस में होगी। बस इस चीज़ का ध्यान रखना होगा कि पहले इसको आपको ऑयल लगा के और ज़रा सा इसकी सरफेस को सीजन कर लीजिएगा, तो आपका कुकिंग बहुत ही बेहतरीन तरीके से होगी। इसमें आपको मिल जाती है ये आपको स्टेनलेस स्टील की लिड, जो कि स्टे कूल हैंडल की आती है और बहुत ही बेहतरीन तरीके से फिट हो जाती है। अब हम बात कर लेते हैं Futura कुकवेयर्स की, तो वहाँ पे आपको मिल जाता है एक स्टील की लिड जो कि Futura की तरफ से आती है, बहुत ही बेहतरीन रोज़ वुड हैंडल के साथ आती है। इसको जरा साइड में रखते हैं, फिर आपको Futura का पूरा सरफेस दिखाते हैं। यहाँ पे आपको कुछ मिल जाते हैं इंडक्शन इंस्ट्रक्शंस, और यहाँ पे भी बता देते हैं कि हर तरीके की चीज़ों से कंपैटिबल होता है। तो ये भी आप इंडिया इंडिया के बाहर इसको यूज़ कर सकते हैं। और wok जो होती है वो आपकी Futura की इस टाइप की आती है, नीचे से आपको इंडक्शन बेस मिल जाती है और इसकी भी बहुत ज़्यादा डिमांड है इंडियन मार्केट से। मैं जान रहा हूँ कि इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है। ये भी साइड में रोज़वुड हैंडल के साथ आती है जो कि स्टे कूल रहता है, और यहाँ पे भी आपका रोज़वुड हैंडल मिल जाता है। यहाँ पे आपको 4 रिपीट्स मिल जाएंगी, यहाँ पे आपको 2 रिपीट्स मिलेंगी।
प्लस ये जो मेटल का शाफ्ट होता है पूरी तरीके से पीछे तक लगा रहता है, जिसकी वजह से काफ़ी स्टर्डी हैंडल हो जाते हैं। इसकी प्राइसिंग की बात करते हैं तो यहाँ पे ये मिलती है आपको 1900 विद लिड। इसमें भी आपको डिस्काउंट्स मिल जाते हैं, जिसका लिंक हमने दे रखा है, तो वो भी आप देख लीजिएगा। पहले बात कर लेते हैं इसकी खासियत की। तो सबसे पहले मैं बता दूँ कि ये जो नॉन स्टिक सर्फेस होता है ये जर्मनी से होकर आता है, वहाँ का एक पेटेंटेड प्रोसेस है जो फ्यूचरा फॉलो करता है और उसी की ही ये आपको नॉन स्टिक मिलती है। तो जर्मनी से मेड इन जर्मनी की कोटिंग होती है जो कि बहुत बेहतरीन क्वालिटी की होती है, जो कि और कोई कंपनी नहीं कर सकती। बात कर लेते हैं कि इसमें डिफरेंस क्या होता है एक फ्यूचरा के नॉन स्टिक और बाकी नॉन स्टिक में। वो ये डिफरेंस हो जाता है कि ये पहले एनोडाइज करते हैं अपने यूटेंसिल्स को, फिर इसके ऊपर नॉन स्टिक कोटिंग करते हैं, जो कि ज़्यादा अच्छी तरीके से हीट को डिस्ट्रीब्यूट करता है और एक हाइजीनिक सरफेस को तैयार करता है। तो यहाँ पर अगर आप नॉन स्टिक लेना चाहते हैं और वॉक लेना चाहते हैं तो फ्यूचरा भी आपका बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अगर आप बहुत ज़्यादा कुकिंग से बहुत ज़्यादा आप एक्सपीरियंस नहीं है और आप चाहते हैं कि लेस ऑयल में कुकिंग हो, आपका जितना भी फूड मटेरियल है वो स्टिक ना हो, तो ये आपके लिए थ्री लीटर कैपेसिटी की वॉक बहुत ही बेहतरीन हो सकती है। मतलब मैं आपको बता सकता हूँ कि नॉन स्टिक में इससे बेहतरीन वॉक इंडियन मार्केट्स में तो आपको नहीं मिलेगी। साथ ही साथ प्राइसिंग की बात करते हैं तो प्राइसिंग के हिसाब से ये वॉक आपको बहुत ही बजट फ्रेंडली मिल जाएगी। अब एक चीज़ बहुत बेहतरीन बता देता हूँ कि यहाँ पे लिखा रहता है P F O free non stick. तो काफ़ी लोगों को डाउट होता है कि आपको इस डिब्बे के साथ कुछ फ्री मिल रहा है, बट ऐसा नहीं होता है। ये पी एफ ओ फ्री का मतलब होता है एक P F O, P F O A एक केमिकल होता है जो कि इसके बनने के मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में यूज़ नहीं किया जाता है, जो कि काफ़ी हैजार्डस होता है। अब हम बात कर लेते हैं इन दोनों की प्राइसिंग की फिर से एक बार कि ये आपको मिलती है 1900 की प्राइसिंग में, जिसमें आपको अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो बेस्ट बाय लिंक हमने आपको दे रखा है, उसमें जाके आप ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं। और यहाँ पे मिल जाती है आपको Maxima की, जो कि 3300 के आसपास की एमआरपी में है, जो भी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकती है। तो ये चीज़ है कि इसका भी हमने बाय बैंक लिंक दे दिया है, जिसमें अच्छा खासा आपको डिस्काउंट मिल रहा है, तो ये भी आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। अगर और भी कोई डिटेल या डाउट्स अगर आपको होते हैं इन लोगों से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और भी किसी चीज़ का अगर आपको रिव्यू चाहिए तो वो आप हमें बता सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इन दोनों की वेट की। तो यहाँ पे हम वेइंग मशीन ऑन कर लेते हैं और इन दोनों का वेट हम आपके सामने कर देते हैं। यहाँ पे अगर हम Futura की wok की बात करते हैं तो ये आपको मिल जाती है one K G four hundred and twelve grams की। और अगर इसको साइड में रख लेते हैं और यहाँ पे इसकी बात कर लेते हैं तो ये आपको मिल जाती है one K G seven thirty grams. तो ये वाली जो wok है, एक तो कैपेसिटी भी थोड़ी सी ज़्यादा है क्योंकि ये थ्री लीटर की है और ये आपकी है थ्री पॉइंट सिक्स लीटर, तो उसके हिसाब से इसका वेट ऑब्वियस ही बात है थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए। हालांकि बहुत ज़्यादा वेट नहीं है क्योंकि one K G seven hundred one K G के आसपास में ही है, तो उसके लिए यह है कि आपकी यूटिलिटी करना आपके लिए बहुत आसान है। अब हम बात कर लेते हैं थोड़े से प्रिकॉशंस की। तो सबसे पहले जो Futura होता है वो टू ईयर्स की वारंटी के साथ आपको देता है, वारंटी आपको Maxima में भी मिल जाती है। और यहाँ पर बात कर लेते हैं इस स्क्रबर से ही अपने कुकवेयर्स को वॉश करिएगा। तो आपके लिए आसानी हो जाती है कि आप इसको जब इससे वॉश करेंगे तो आपका जितनी भी कोटिंग होगी वो ख़राब नहीं होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो और आपको लगता है कि आप इन दोनों में से कोई कढ़ाई लेना चाहते हैं तो उसके लिए हमारे लिंक पर जाके ज़रूर उसको देख लीजिएगा। और अगर पसंद आती है तो आप हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much, keep supporting us.